आफ्टरनून एवरीवन, आज हम लोग एक HT Panel के रूम में हैं। ये रूम है, ये हमारा HT Panel है और यहाँ पे हर किसी को आने की परमिशन नहीं होती। पहले आप सब लोग टेक्निकल डिपार्टमेंट से हैं, इसीलिए यहाँ पे हम लोग हैं। यहाँ पे एचटी का मतलब होता है हाई टेंशन। यहाँ पर जो सप्लाई आई हुई है वो एचटी आई हुई है और इस रूम में हमारा ये मीटर रूम भी है। वहाँ पे आप देखेंगे वो हमारा मीटर लगा हुआ है, HT Meter है वो भी। पहले HT Meter के बारे में आप लोगों को थोड़ा बता देता हूँ कि जैसे हमारा घरों में आप लोग देखते हो मीटर होता है हमारा नॉर्मल एलटी मीटर होता है, उसमें क्या होता है कि खंबे से सीधे तार आते हैं और उसके अंदर चले जाते हैं और हमारे घर में सप्लाई आ जाती है। यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट है। HT Meter है, इसके अंदर सबसे पहले अपने HT Meter में सप्लाई आई है, वो आई है ग्यारह हज़ार। अपने इधर ग्यारह हज़ार की सप्लाई है, तो ग्यारह हज़ार वोल्टेज अपने इधर सबसे पहले अपने HT Meter में आती है। HT Meter में जो जो मीटर होता है ना, वो एचटी के लिए नहीं बना होता, वो एलटी के लिए बना होता है। जो मेन मीटर होता है ना, वो एलटी सप्लाई ही लेता है। तो उसके लिए इसके अंदर जो बॉक्स आप देख पा रहे हैं, इस बॉक्स के अंदर हमारी सीटीपीटी लगी रहती हैं। देखो यहाँ है ये बॉक्स आप देखेंगे, यहाँ पे ना ये सारी चीज़ें जो हमारा मीटर है उसके बारे में सारी चीज़ें लगी हुई हैं। कभी भी आप कोई इक्विपमेंट देखते हैं ना, उसकी नेम नेम प्लेट होती है या उसकी डिस्क्रिप्शन प्लेट होती है, उसको ज़रूर देखें। जैसे इसमें लिखा हुआ है इसका सीरियल नंबर क्या है, ग्यारह हज़ार वोल्टेज है, फ्रीक्वेंसी इसमें दिखा दिया है, केवी दिखा दिया कि कितने कौन सा ईयर का मैन्युफैक्चरिंग है। तो इसके ऊपर मोस्टली सारी डिटेल होती है। जैसे ये हमारी सीटी की, यहाँ पे देखो सीटी की तीनों सीटियाँ हैं, उनका दे दिया है। ये यहाँ पे पीटी है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है, और ये करंट ट्रांसफार्मर है। सबका इधर दिखाया गया है सर्किट डायग्राम कि कैसे कैसे इसके अंदर कनेक्शन हुए हैं। सीटी में से वोल्टेज कम होके फिर मीटर में गई है, मीटर उसी हिसाब से वोल्टेज और करंट के हिसाब से हमारे को बिल देता है। इसके ऊपर एक ये वायरलेस सिस्टम आजकल लगाया हुआ है, इससे क्या करते हैं वो वहीं बैठे बैठे ही इसकी रीडिंग नोट कर लेते हैं। ठीक है, ये हमारा पूरा पैनल है, मतलब जो मीटर है, मीटर का पूरा पैनल है। ये केबल दी हुई है, इससे भी वो अपनी रीडिंग ले लेते हैं। रीडिंग में काफ़ी चीज़ें इन लोगों को लेनी होती हैं, जैसे पावर फैक्टर भी कितना कितना रहा है। पावर फैक्टर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो एलटी में हम कैपेसिटर बैंक वगैरह से मेंटेन करते हैं।
सबसे पहले जो सप्लाई आती है हमारी जियो स्विच पे आती है, गैंग ऑपरेटेड स्विच पे, जो हमारा मेन बिल्डिंग के बाहर या बिल्डिंग के अंदर लगा रहता है, वहाँ से हमारी सप्लाई आई है VCB के अंदर। ये है हमारा वैक्यूम सर्किट ब्रेकर। सबसे पहले हमारी VCB में आएगी, VCB से फिर ट्रांसफ़र होगी। यहाँ पे आप लोग तीन VCB देख रहे हैं, तो तीन VCB को डिसाइड कैसे किया गया कि तीन VCB क्यों है, ये किस हिसाब से डिसाइड होती हैं? ये होती हैं हमारे जितने ट्रांसफार्मर होंगे ना उसके हिसाब से डिजाइन होती है, जितने हमारे ट्रांसफार्मर हैं उतनी VCB लगी हुई हैं। कई जगह दो ट्रांसफार्मर होते हैं कि सिर्फ दो ही VCB देते हैं, ये मेन VCB नहीं लगाते हैं। बट हम लोगों ने एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए एक्स्ट्रा चीज़ें ध्यान में रखते हुए हमने एक ये जो VCB है वो एक्स्ट्रा लगा दी है। ये मेन VCB है, सबसे पहले इस VCB के अंदर हमारी सप्लाई आएगी, इसके अंदर से फिर लूप होके लूप होके दोनों में सप्लाई चली गई है।
बस बार का थ्रू।
ठीक है, इसमें अब हो सकता है बस बार के थ्रू भी उन्होंने दी हो या केबल के भी थ्रू भी दी हो, क्योंकि HT है ना, तो
इनकमिंग इनकमिंग तो अपना यहाँ पे एक ही है ना सर?
हाँ हाँ ये इनकमिंग है हमारी,
इनकमिंग हो गया, आउटगोइंग हमारा दो हो जाएगा यहाँ
हाँ ये आउटगोइंग हो गया हमारी दो, एक नंबर और दो नंबर।
एक नंबर और दो नंबर।
ये दो इसलिए हैं क्योंकि हमारे दो ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं। इसमें की जो रेटिंग है, इसकी रेटिंग हमारी 800 एम्पीयर यहाँ लिखी हुई है, तो 800 एम्पीयर ही है दो जो हमारी तीनों की रेटिंग है 800 800 एम्पीयर है। HT के अंदर ना 800 एम्पीयर बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है कि जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है ना वो भी एक 800 एम्पीयर की एसी VCB के ऊपर इजीली काम कर लेती हैं। VCB जो हमारे HT में तीन तरह के ब्रेकर लगते हैं। अभी जो लेटेस्ट है, एडवांस है, सबसे ज़्यादा VCB use होता है, SF6 भी यूज होता है, और इससे पहले OCB use होता था, ऑयल सर्किट ब्रेकर। ठीक है, तो इस पैनल के ऊपर सारी हमारी सेफ्टी दी गई है। अगर हमारा ट्रांसफार्मर में कोई भी फॉल्ट होता है तो उसकी ट्रांसफार्मर की जितनी भी कमांड हैं वो सारी हमारी VCB के ऊपर आती हैं। इंटरव्यू में भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप कहीं पे जाते हैं कि आपके ट्रांसफार्मर में बकोज रिले में कोई फॉल्ट हो गया है तो वो LT को ट्रिप करेगी या HT को ट्रिप करेगी, या टेम्परेचर बढ़ रहा है तो वो किस किसको ट्रिप करेगी। तो हर कंडीशन में वो हमारे HT को ही ट्रिप करती है। ये अभी आ जाते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, और किसी को खोल सकते हैं क्या?
भाई उसको कौन सा चल रहा है?
उस लास्ट वाला लास्ट वाला सर खुले।
ओके, ये ऑन होगा ना,
नहीं वो तो ऑन है लेकिन
चल कौन सा रहा है, एक नंबर या दो नंबर?
चल एक नंबर एक नंबर चल रहा है।
एक नंबर चल रहा है तो इसी को खोलते हैं ना सर।
पहले ट्रिप करना पड़ेगा। ये पहले हम पूरे पैनल को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि पैनल में क्या क्या लगा लगा हुआ है। थोड़ा नज़दीक में लेके आ जाना यार। ये है ओवर करंट रिले लगी है, ओसी लिखा हुआ है। ये हमारी ओवर करंट रिले है। ये मास्टर ट्रिप रिले है। मास्टर ट्रिप रिले का मतलब है कि मल्टीपल जगह से कमांड इसके पास आएगी, फिर ये ट्रिप करती है। ये हमारा सेलेक्टर स्विच है कि लोकल में है कि रिमोट पे है। ये इमरजेंसी स्विच है। ये रीसेट करने के लिए, फॉल्ट को रीसेट करने के लिए है। कोई फॉल्ट आया हुआ है पहले उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, फिर रीसेट करना पड़ेगा। टेस्ट वाला होता है अगर हमें टेस्ट करना है कि हमारा सिस्टम सब ओके है या नहीं है। ये ओवर और अंडर वोल्टेज रिले लगी हुई है हमारी। ये जो स्पीकर सा लगा हुआ है इसको बोलते हैं अनाउंसर। ये अलार्म देता है, मतलब कोई भी फॉल्ट होगा तो यहाँ अलार्म आएगा आपको।
अलार्म बजने लगेगा।
ये वोल्टेज का है हमारी 11.6, मतलब 11,000 समथिंग वोल्टेज आई हुई है। ये हमारा एम्पियर चल रहा है, तीनों फेसों का इसमें एम्पियर दिखाएगा, तीनों फेसों का इसमें वोल्टेज दिखाएगा। पूरा इंडिकेशन दिया हुआ है, कोई फॉल्ट होता है या जो जो ब्रेकर हमारे काम कर रहे हैं वो सारे इंडिकेशन यहाँ दिए हुए हैं। इंडिकेशन का आप लोगों को ना इसके अंदर ध्यान रखना है, क्योंकि हम पैनल के अंदर ना जैसे मीटर है, मीटर में अगर लाइट नहीं है तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे कि, कि कुछ लाइट कुछ फॉल्ट है। उसी तरह ये इंडिकेशन इंपॉर्टेंट होता है। अगर कुछ किसी का लाइट मतलब कोई इंडिकेशन फ्यूज हो गया है तो उसको तुरंत चेंज कर देना चाहिए। अभी इसको हम खोल के भी देखेंगे। अभी ये उसी तरह ये सभी की सेम रिले दी गई हुई है। यहाँ पे देखो एम्पियर का दिया, वोल्टेज मेन में दे दिया, तो हर में देने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहीं से लूप होके आया है। एम्पियर मीटर की क्यों जरूरत पड़ी इधर कि अगर हमारा ये ट्रांसफार्मर चलेगा तो हमें दिख जाएगा कि कितना लोड चल रहा है। जैसे अभी हम कंफ्यूज हो रहे थे हो रहे थे कि कौन सा चल रहा है, तो हम एम्पियर मीटर की तरफ देख के हम समझ सकते हैं कि कौन सा चल रहा है हमारा।
कौन सा चल रहा है?
ये भी ऑन कंडीशन में तो ये भी है, बट ये वर्किंग नहीं है अभी, ठीक है। इमरजेंसी स्विच किस लिए होता है कि कोई सपोज आपने देखा कि कोई सेफ्टी काम नहीं कर रही है, ट्रांसफार्मर में आग लग गई है या आगे कोई फॉल्ट हो गया है, तो आप यहाँ से सीधा इमरजेंसी इसको पुश कर देंगे और सिस्टम ट्रिप हो जाएगा। उसी तरह यहाँ पे भी हर पैनल में दिया हुआ है इमरजेंसी स्विच भी। ये स्विच है, इसको बोलते हैं टीएनसी स्विच।
हाँ, ट्रिप न्यूट्रल क्लोज। तो अभी हम इसको ट्रिप करके देखेंगे, क्योंकि इसको थोड़ा सा खोल के आप लोगों को बताना है कि कैसे इसको इन करना है, कैसे आउट करना है। तो आप लोगों में से कोई कौन करेगा ट्रिप? कोई इसको नॉब को इधर घुमा दो, देखो घुमाया। इसके अंदर जो हमारा VCB होता है उसके अंदर या जितने भी हमारे ब्रेकर होते हैं, दो तरह के कॉन्टैक्ट होते हैं। एक होते हैं फिक्स कॉन्टैक्ट, एक होते हैं मूविंग कॉन्टैक्ट। फिक्स कॉन्टैक्ट का मतलब वो वहीं रहेंगे, मूविंग कॉन्टैक्ट का मतलब वो मूव करते हैं, ठीक है। तो अभी जो स्प्रिंग था, जैसे इसमें एक स्प्रिंग लगा रहता है जिससे प्रेशर से वो उसके।